नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Aaj study official में। तो दोस्तों, आज जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं ना, वो रूस में घटती जनसंख्या और इसके लिए उठाए जा रहे अनोखे कदमों पर आधारित है। जी हाँ, रूस की गिरती जनसंख्या के चलते वहां पर एक सेक्स मंत्रालय बनाने की चर्चा हो रही है। इस मंत्रालय के जरिए रूसी सरकार की कोशिश है कि वो देश में जन्म दर को बढ़ावा दे। तो दोस्तों, आज अपनी इस वीडियो में हम बात करेंगे कि रूस की जनसंख्या आखिर घट क्यों रही है, इसके पीछे कारण क्या है और क्या रूस सरकार वाकई में ऐसा कोई मंत्रालय बनाएगी। साथ ही हम जानेंगे दोस्तों, रूस में घटती जनसंख्या को रोकने के लिए क्या-क्या कदम उठाए जा रहे हैं। और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इन कदमों में से एक सुझाव है रात को इंटरनेट और लाइटें बंद करना, ताकि लोग अपने परिवार पर ध्यान दें। तो चलिए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, रूस में ना पिछले कुछ सालों से जनसंख्या में गिरावट देखी जा रही है, जो कि एक गंभीर समस्या बन चुकी है। अब ये गिरावट हो क्यों रही है? तो दोस्तों, युद्ध और आर्थिक समस्याओं के कारण रूस की जनसंख्या दर लगातार घट रही है। यूक्रेन के साथ चल रहे युद्ध के कारण युवा पीढ़ी का एक बड़ा हिस्सा सेना में है या युद्ध से प्रभावित है। इसकी वजह से प्रजनन दर में कमी आई है और इस स्थिति में रूस का भविष्य भी असुरक्षित हो सकता है, क्योंकि दोस्तों जनसंख्या का संतुलन बनाए रखना किसी भी देश के विकास के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। अब दोस्तों, रूस में कई बड़े शहरों में युवा आबादी कम होती जा रही है और वृद्धों की संख्या बढ़ रही है, जिससे काम करने वाले हाथ भी कम हो रहे हैं। अब इस समस्या से निपटने के लिए रूस में एक सेक्स मंत्रालय बनाने की बात कही जा रही है, ताकि युवा पीढ़ी को परिवार बनाने के लिए प्रोत्साहित किया जा सके। दोस्तों, रूस की संसद की फैमिली प्रोटेक्शन, पैटर्निटी, मैटरनिटी और चाइल्डहुड कमेटी की अध्यक्ष नीना ओस्तानिन ने इस मंत्रालय की जरूरत को समझते हुए इस प्रस्ताव पर विचार कर रही है। मॉस्कविच नाम की एक पत्रिका में प्रकाशित खबर के अनुसार ग्लेव पीआर नाम की एक एजेंसी ने इस मंत्रालय का विचार पेश किया है और कहा है कि इस मंत्रालय का उद्देश्य लोगों को बच्चे के जन्म के प्रति जागरूक करना होगा। अब रूस में इस प्रस्ताव पर गंभीरता से विचार किया जा रहा है, क्योंकि सरकार इस समस्या को सुलझाने के लिए कोई ठोस कदम उठाना चाहती है। इस मंत्रालय के जरिए ये कोशिश की जाएगी कि लोगों को अधिक बच्चे पैदा करने के लिए प्रेरित किया जाए और प्रजनन दर को बढ़ाने के लिए नए तरीके खोजे जाएं। दोस्तों, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि रूस में जनसंख्या वृद्धि को बढ़ाए रखने के लिए एक अनोखा सुझाव भी सामने आया है। मिरर की रिपोर्ट्स के अनुसार रूस में रात 10 बजे से सुबह 2 बजे तक इंटरनेट और लाइटें बंद करने का प्रस्ताव दिया गया है। अब इस योजना के पीछे ये तर्क है कि इस समय लोग अधिकतर अपने परिवार के साथ होते हैं और ये समय इंटीमेट एक्टिविटीज के लिए सबसे ज्यादा अच्छा माना जाता है।
इसके जरिए रूसी सरकार का मानना है कि इस उपाय से लोग परिवार बढ़ाने के प्रति अधिक इच्छुक हो सकते हैं। अब दोस्तों, ये एक ऐसा कदम है जो सुनने में थोड़ा अजीब जरूर लग सकता है, लेकिन सरकार का मानना है कि अगर लोग इस समय को अपने परिवार के साथ बिताएंगे तो इससे प्रजनन दर में बढ़ोतरी हो सकती है। दोस्तों, जैसा कि इस टॉपिक पे मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि रूस के राष्ट्रपति vladimir putin ने भी रूस के लोगों से अपने निजी जीवन में परिवार बढ़ाने पर ध्यान देने की अपील की थी। उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि putin ने बयान दिया था कि लोग ऑफिस में लंच या कॉफी ब्रेक के दौरान भी इंटीमेट टाइम निकाल सकते हैं। उनका कहना था कि इस वक्त को निजी जीवन के लिए निकालना जरूरी है ताकि देश की जनसंख्या दर में सुधार हो सके। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर हाँ तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अपनी राय हमें कमेंट्स के जरिए जरूर बताएं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अब मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.